Hello everyone, welcome to my channel BBP help. तो अगर आप लोग इस बार एग्जाम देने के लिए जा रहे हैं तो इस वीडियो को कंप्लीट देख लीजिएगा, बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण वीडियो है। यहाँ से आपको सीधे सीधे एग्जाम में प्रश्न जो है लड़ सकते हैं, पूछे जा सकते हैं। ठीक है, ये class 12th history का मोस्ट 50 vvi Objective Question का ये सीरीज है। अगर आप लोग देख करके चले जाएंगे तो मैं आप लोग को बता रहा हूँ कि यहाँ से आपको सीधे सीधे प्रश्न जो देखने को मिल सकता है, तो इसीलिए कंप्लीट वीडियो जरूर देखिएगा दोस्तों। अगर आप लोग इस वीडियो को देखने से अगर लाभ मिलेगा तो आप लोग वीडियो को लाइक करके शेयर जरूर कर दीजिएगा। और सबसे पहले मैं बता रहा हूँ कि आप लोग कंप्लीट तैयारी करने के लिए इस चैनल को कर लीजिए सब्सक्राइब। ठीक है, यहाँ पर आप लोग को आर्ट्स की ऑल सब्जेक्ट की कंप्लीट तैयारी कराई जाएगी। तो चलिए हम लोग शुरू करते हैं आज की जो class 12th इतिहास जो 2025 के एग्जामिनेशन में जो मोस्ट इंपॉर्टेंट जो क्वेश्चंस हैं वो सारे को देखने के लिए आप लोग एक एक करके तैयार हो जाइए। सबसे पहले आपके स्क्रीन पर प्रश्न नंबर 1 है, अगर आप लोगों को दिख रहा होगा तो आप लोग फटाफट से जवाब देने की कोशिश करिए। क्वेश्चन हमारा एक है कि सिंधु वासियों के प्रमुख देवता कौन थे। देखिए, अगर आप हड़प्पा सभ्यता अगर पढ़े होंगे तो इसका आंसर आप लोग फटाफट से जवाब दे होंगे। ठीक है, इंद्र है, विष्णु है, उसके अलावा पशुपति महादेव है, उसके अलावा गणेश है। तो सही जवाब की अगर बात करते हैं दोस्तों तो सी नंबर यानी कि क्या हो जाएगा, पशुपति महादेव की पूजा किया करते थे। ठीक है, है ना, ये आप लोग को ध्यान रखना है। बहुत सारे लोग बोलेंगे, स्टूडेंट बोलेंगे विष्णु, विष्णु की नहीं है, पशुपति यानी दो सिंह वाले जो एक पशु हुआ करते थे ना, उसी की जो है पूजा किया करते थे वहां के लोग। ठीक है, उसके अलावा अब अगला सवाल यहाँ पर आपकी स्क्रीन पर है कि सिंधु सभ्यता के किस स्थान का शाब्दिक अर्थ मृतकों का टीला होता है। देखिए, मृतकों का टीला जो आ, होता है ना, तो वो क्या होता है, यानी कि एक जगह है जिसका नाम है मोहनजोदड़ो। मोहनजोदड़ो में क्या होता था कि वहां पर न लोगों को जो मर जाते थे उन लोगों को दफनाया जाता था और वहां से बहुत सारे जो हड्डी मिला है, इसीलिए वहां पर क्या नाम रखा गया है, मृतकों का टीला। तो इसीलिए सही जवाब की अगर बात करें ये नंबर हमारा करेक्ट हो जाएगा, बाकी हड़प्पा लोथल ये सारा गलत हो जाएगा दोस्तों, है ना। उसके अलावा अगला सवाल देखिए, अगला सवाल हमारे पास क्या बोला जा रहा है, कालीबांगन का शाब्दिक अर्थ क्या होता है। तो कालीबांगा का शाब्दिक अर्थ की अगर बात करेंगे, देखिए काली मतलब होता है काला, ठीक है। उसके अलावा अगर बात करते हैं बांगा, बांगा मतलब होता है चूड़ी, तो इसका मतलब होता है कि काले रंग की दुपट्टा गलत हो जाएगा, काले रंग की चूड़ियां। तो सही जवाब की अगर बात करें दोस्तों बी नंबर हमारा करेक्ट हो जाएगा, बाकी काले रंग की बागीचा गलत हो जाएगा, काले रंग की यानी, यानी हिरन ये भी गलत हो जाएगा। कालीबांगा एक क्या है, हड़प्पा सभ्यता का एक शहर हुआ करता, यानी एक यानी शहर हुआ करता था। ठीक है, जैसे आप सब लोगों को पता होगा हड़प्पा सभ्यता क्या है कि ये एक बहुत बड़ी विशाल सभ्यता हुआ करती थी। ठीक है, आज से हजारों साल पहले, ठीक है। तो एक जगह का नाम कालीबांगन था क्योंकि वहां पर काले रंग की चूड़ी पहनने वाले, बनाने वाले बहुत मिलते थे, इसीलिए नाम रखा गया। अब यहाँ देखिए, सिंधु का बाग किस स्थल को कहा जाता है? तो सिंधु का बाग किस स्थल को कहा जाता है? मोहनजोदड़ो है, उसके अलावा हड़प्पा है, उसके अलावा क्या है, लोथल है और कालीबांगन है। तो सिंधु का बाग की अगर बात करेंगे दोस्तों तो मोहनजोदड़ो को कहा जाता है, क्योंकि मोहनजोदड़ो एक नगरीय सभ्यता हुआ करती थी। आज से हजारों साल पहले जो है वहां पर नगर जैसा व्यवहार हुआ करता था। वहां पर गली, सड़कें, विशाल स्नानागार, यानी धन रखने के लिए अन्नागर, यानी इतनी सारी जो है वहां पर विशेषताएं थी जो कि आपको गिन करके अगर आप लोग करेंगे तो आप गिन नहीं सकते। और ईंट जो है नलियां बना करते थे, तो इसलिए उसको सिंध का बाग बोला गया। करेंगे तो ए नंबर हमारा करेक्ट हो जाएगा। उसके अलावा अगला सवाल है, युगल सावधान के साक्ष्य कहाँ मिले? तो युगल सावधान के साक्ष्य जो मिले थे दोस्तों ये कहाँ पर मिले थे? क्या है? कालीबांगन है, हड़प्पा है, मोहनजोदड़ो है, उसके अलावा क्या है? लोथल है। तो देखिए लोथल से बहुत सारे साक्ष्य मिले थे, वहां पर जो आपको जो है बहुत सारी जो है चीजें मिली थी। तो अगर सही जवाब की अगर बात करते हैं फाइव नंबर का हमारा लोथल हो जाएगा। युगल सावधान की जो अगर साक्ष्य जो मिली थी दोस्तों तो ये हमारा B D number Lothal correct answer हो जाएगा फाइव नंबर का, है ना। उसके अलावा अगला सवाल देखिए, सिंधु सभ्यता का समाज कैसा था, यानी वहां के बोली चाली कैसे थे, ठीक है। तो सही जवाब की अगर बात करें दोस्तों ये मारित मातृ प्रधान है, उसके अलावा क्या है कि पितृ प्रधान है, उसके अलावा क्या है कि पानी प्रधान। तो सही जवाब की अगर बात करेंगे तो क्या मातृ प्रधान हो जाएगा। मातृ किसको बोलेंगे? क्योंकि वहां ने सिंधु सिंधु नदी के किनारे ये सभ्यता बसा हुआ था, तो इसीलिए इसका नाम रखा गया सिंधु सभ्यता। और अगर बात करेंगे तो वहां पर भाषा क्या बोली जाती थी? सिंधी भाषा बोली जाती थी, तो इसीलिए सिंधी भाषा क्या हो गई, ये मातृभाषा हो गया। तो इसीलिए सही जवाब की अगर बात करेंगे तो एक नंबर ए नंबर सही हो जाएगा, बाकी ये सारे गलत हो जाएंगे। उसके अलावा अगला सवाल है कि ऋग्वैदिक काल के प्रमुख देवता कौन थे? ऋग्वैदिक काल के, ठीक है, इंद्र है, वरुण है, अग्नि है, वायु है। देखिए एक काल हुआ करता था जिसका नाम था ऋग्वेद, ऋग्वेद वैदिक काल, ठीक है। तो ऋग्वैदिक काल की अगर बात करेंगे एक पंद्रह सौ पंद्रह सौ से एक हजार जो ईसा पूर्व की पहले की बात है, ठीक है। तो ऋग्वेद यानी वैदिक, वेद में जो ज्यादा से ज्यादा वहां पर फोकस्ड करते थे, वेद को यानी किताब को ज्यादा से ज्यादा बातें मानते थे दोस्तों, तो उसी को ऋग्वैदिक काल कहा गया। तो उसमें जो है ना इंद्र की पूजा किया करते थे, इंद्र, ठीक है ना, इंद्र की पूजा किया करते थे, इसलिए एक नंबर सही हो जाएगा और प्रमुख देवता इंद्र ही हुआ करता था। उसके अलावा वैदिक ग्रंथों में पुरंदर किसे कहा जाता है? तो वैदिक ग्रंथ यानी कि वैदिक ग्रंथ यानी कि वैद से आया है वैदिक। वैद क्या है? एक किताब है, ठीक है। उस टाइम वैद में ज्यादा जो है लोग मानते थे, ठीक है। तो वैदिक ग्रंथ में पुरंदर की अगर बात करेंगे तो इंद्र को कहा जाता है, क्योंकि इंद्र की ही पूजा किया गया था। पुरंदर मतलब होता है एक तरह का भगवान, है ना दोस्तों। <clears throat> उसके अलावा अगला सवाल अब यहाँ पर हमारे पास है नाइन नंबर, ऋग्वैदिक काल का समय क्या था? तो ऋग्वैदिक काल का समय की अगर बात करेंगे तो मैं आपको पहले ही बता चुका था 1500 से 1000 ईसा पूर्व। और ईसा पूर्व और यानी ईसवी क्या होता है, देखिए ईसा मसीह का जन्म से पहले की अगर बात करेंगे, जब उसका जन्म से पहले की बात करेंगे तो ईसा पूर्व लिखा जाता है, और जब जन्म हो गया तो जन्म के बाद उसका जो है ईसवी लिखा गया। ठीक है दोस्तों, ये आप लोग को ध्यान रखना है, ये भी आपके पेपर में क्वेश्चन आ सकता है। उसके अलावा अगला यहाँ पर देखिए, ये बिल्कुल आप लोगों के लिए बहुत ज्यादा दोस्तों मोस्ट इंपॉर्टेंट है, वो क्वेश्चन लेकर आए हो जो कि आपके पेपर में सीधे सीधे पूछे जाते हैं। उसके अलावा यहाँ पर देखिए दोस्तों दस नंबर, किस धार्मिक ग्रंथों को जंगल का किताब कहा जाता है? तो जंगल का किताब की अगर बात करेंगे, देखिए उपनिषद है, उसके अलावा क्या कि वेद है, पुराण है, अरण्यक है। देखिए जंगल का किताब की अगर बात करेंगे तो अरण्यक को जंगल का किताब बोला गया, क्योंकि यहाँ पर जो है वन से रिलेटेड जितनी भी सारे बातें हैं, उसके अलावा वैदिक जो है, जैसे वेद इस इस फल से, इस जो पेड़ पौधे से क्या क्या लाभ है, ये सारी चीजें किसमें लिखा हुआ है, तो यानी जंगल का किताब किसको बुलाते हैं, अरण्यक, अरण्यक में लिखा हुआ है दोस्तों। ठीक है, उसके अलावा अगला सवाल अब यहाँ पर देखिए, किस धार्मिक ग्रंथ में पहली बार दर्शन की सभ्यता प्राप्त हुई? दर्शन मतलब क्या होता है कि लोग घूमना फिरना, उसके अलावा यानी किसी का दर्शन जो करते हैं हम लोग, देखने के लिए जाते हैं, घूमने के लिए जाते हैं, ठीक है, तो वही जो है दर्शन के बारे में लिखा हुआ है। जैसे भगवान का दर्शन करते हैं तो किसमें लिखा हुआ है दोस्तों, तो उपनिषद में लिखा हुआ है। किसमें? उपनिषद में लिखा हुआ है। तो सही जवाब की अगर बात करें तो बी नंबर, ये सारे गलत हो जाएंगे, है ना, बी नंबर सही जवाब हो जाएगा। उसके अलावा अगला सवाल देखिए, कर्मवादी रास्ते मां फलेसु कदान श्रीमद् भगवत गीता के किस अध्याय में वर्णित है? देखिए अगर बात करेंगे इसका मतलब क्या होता है कि काम करते जाओ, फल की चिंता बिल्कुल भी मत करो। और ये जो है ना, ये लिखने वाले तो मैं अभी भूल रहा हूं कौन है, लेकिन गांधी जी इन वर्ड को पढ़कर वो काफी जो है प्रेरित होते थे, काफी मोटिवेट होते थे, क्योंकि उन्होंने जो है भगवत गीता का काफी जो है उन्होंने यानी, पढ़ रहा था, पढ़ता था। तो सही जवाब की अगर बात करेंगे तो हमारा द्वितीय जो है पाठ में, द्वितीय अध्याय में लिखा हुआ है। तो सही जवाब की अगर बात करें बी नंबर हमारा करेक्ट हो जाएगा दोस्तों। और महात्मा गांधी ने इस किताब को बार बार पढ़ते थे, जब जब वो डिमोटिवेट होते थे, अंग्रेज से हारते थे, तो वो ये किताब को पढ़ते थे अपने शांति को बनाए रखने के लिए। अर्थशास्त्र में कितने प्रकार के विवाह का चर्चा की गई है? तो अर्थशास्त्र में अगर बात करें, देखिए अर्थशास्त्र में किसमें मौर्य और गुप्त वंश के बारे में पता चलता है। और ये क्या है, ये अर्थशास्त्र ने कौटिल्य ने लिखा है, और ये अर्थशास्त्र इकोनॉमिक्स के बारे में नहीं दिया गया है, इसमें राजनीति के बारे में दिया गया है दोस्तों। ठीक है, ये आप लोग को ध्यान रखना है, ठीक है ना। तो हमारा सही जवाब की अगर बात करें, आठ प्रकार के विवाह का उल्लेख किया गया है, और आठों प्रकार का विवाह का उल्लेख मैं आप लोग को एक एक करके बताऊंगा इसके बारे में, ठीक है। उसके अलावा दोस्तों अगला हमारे पास सवाल है चौदह नंबर, किस विवाह में कन्या उच्च कुल यानी कि कन्या अमीर होते थे और वर यानी कि दुल्हा क्या होते थे कि निम्न कुल यानी कि कम जात के होते थे, तो उस उस विवाह को क्या बोलते थे? अनुलोम, प्रतिलोम, दोनों या फिर इनमें से कोई नहीं। तो इसको बोला जाता था दोस्तों प्रतिलोम बोला जाता था, ठीक है, ये आप लोग को ध्यान रखना है। उसके अलावा अगला सवाल देखिए, इन चार यहाँ पर है और चार में आप लोग को बता दूंगा जो कि जो विवाह हुआ करता था, ठीक है।
अब देखिए, प्रेम विवाह की श्रेणी में आता था, तो प्रेम विवाह, आर्ष विवाह, उसके अलावा राक्षस विवाह, गंधर्व विवाह या फिर पैचास विवाह। तो सही जवाब की अगर बात करेंगे तो इसमें गंधर्व विवाह जो है ना, यानी प्रेमी विवाह, यानी प्रेम करके प्यार करके अगर शादी करते थे तो उस वक्त यानी जो ऋग्वैदिक काल थे ना, तो उसमें गंधर्व विवाह कहा जाता था, ठीक है। और आठों प्रकार का विवाह में से चार प्रकार का विवाह यहाँ पर है और बाकी चार प्रकार का मैं आप लोग को बता दूंगा। उसके अलावा सोलह नंबर है कि इनमें से कौन नालंदा विश्वविद्यालय में शिक्षा ग्रहण किया। तो इनमें से कौन जो नालंदा विश्वविद्यालय में शिक्षा ग्रहण किया था, देखिए नालंदा विश्वविद्यालय अभी भी जो है बिहार के नालंदा जिला में आप लोग को देखने को मिल जाएगा, ठीक है। अभी जो है और ये जो बेसिकली बौद्ध धर्म की जो शिक्षा दिया करते थे, बौद्ध धर्म की पढ़ाई किया करते थे ये इस कॉलेज में, ठीक है। और एक शासक है, आ, मैं अभी भूल रहा हूँ, मैं भूल रहा हूँ, वही जो है इनको, इन पर जो आक्रमण कर दिया था, हमला कर दिया था, और अभी भी वहां पर जो शव मिलता है अभी। तो फहियान है, वेनसांग है, अलबरूनी है। तो सही जवाब की अगर बात करेंगे तो यहाँ पर अलबरूनी ये क्या है कि अरबी के, यानी ये अफगानिस्तान के रहने वाले थे। उसके अलावा फैजी ये भी अलग है, ये कट हो जाएगा दोनों। तो वेनसांग, वेनसांग की अगर बात करेंगे तो ये कहाँ के रहने वाले थे, चीन के रहने वाले थे। और चीन में ज्यादातर जो वहां पर जो है ना, तो क्या किस चीज मानते हैं, बौद्ध धर्म के मानने वाले हैं, ठीक है। और फहियान भी चीन के हैं, लेकिन वेनसांग जो है इन्हीं शिक्षा ग्रहण किए थे दोस्तों, है ना। चलिए, और चीन के लोग अभी भी जो है ज्यादातर वहां पर बौद्ध धर्म को मानते हैं, ठीक है। अगला अब यहाँ पर देखिए, किस गुप्त शासक को सिक्कों पर वीणा बजाते हुए दर्शाया गया, यानी किस गुप्त शासक, गुप्त शासक का मतलब होता है कि जो हमारा चंद्रगुप्त मौर्य है, ठीक है। उसके अलावा तो अब जैसे हमारे जो जो रुपया है, रुपया में महात्मा गांधी का फोटो लगा हुआ रहता है चश्मा पहन करके, तो एक वो संकेत है उसका जो है दर्शाया गया है। तो उसी तरह जो है क्या है, जो गुप्त शासक के काल में जो यानी समुद्रगुप्त को क्या कर, करा गया था, जी समुद्रगुप्त को ना यानी कि वीणा बजाते हुए दिखाया गया था, दर्शाया गया था पैसा में, ठीक है दोस्तों, सिक्कों में। तो सही जवाब की अगर बात करेंगे सत्रह नंबर का सी नंबर हो जाएगा। उसके अलावा अगला सवाल, इनमें से कौन सी रचना कालिदास की नहीं है? तो कालिदास की रघुवंशम है, उसके अलावा अभिज्ञान शाकुंतलम है, उसके अलावा क्या कि विक्रमोर्वशीय है, उसके अलावा मुद्रा राक्षस। तो देखिए मुद्रा राक्षस किसकी लिखा हुआ है, यानी वृक्ष कटिकम, हाँ वृक्ष एक है वृक्ष टीकम, मैं अभी नाम भूल रहा हूँ, ठीक है। तो उन्होंने ही यानी मुद्रा राक्षस को लिखा है दोस्तों। बाकी ये क्या रघुवंशम, ये क्या है, ये कालिदास की है, और अभिज्ञान शकुंतलम कालिदास की, ध्यान रखना। विक्रम विक्रमोश वंशीय ये भी जो है क्या हो जाएगा, ये कालिदास का है। बाकी मुद्रा राक्षस जो अलग हो जाएगा दोस्तों, है ना। चलिए समझ में आ गया होगा आप लोगों को। उसके अलावा दोस्तों अगला सवाल को देखेंगे। अगला सवाल हमारे पास 19 नंबर की बात करते हैं, ठीक है। वेरी गुड दोस्तों, ठीक है, समझ में आ गया होगा आप लोगों को। उसके अलावा यहां पर देख लीजिए, बात करते हैं हमारा अशोक के अभिलेख में कौन सी लिपि का उपयोग किया गया, सबसे ज्यादा प्रयोग किया गया था? तो सही जवाब की बात करेंगे खरोष्टी है, ब्राह्मी है, अरामाइक। तो देखिए अगर सबसे ज्यादा अगर आएगा तो ब्राह्मी होगा, लेकिन यहाँ पर कौन सी लिपि का प्रयोग किया गया तो इसका मतलब कि ये तीनों हो जाएगा, डी नंबर हमारा सही जवाब हो जाएगा। उसके अलावा जल्दी जल्दी आप लोग वीडियो को लाइक करके शेयर कर दें, और प्लीज अगर आप लोग इसी तरीके का क्लास हर सब्जेक्ट यानी कि आर्ट्स के कंप्लीट कोर्स, चाहे आप सोशोलॉजी हो, साइंस हो या सोशोलॉजी हो, साइकोलॉजी हो, उसके अलावा हिंदी, उर्दू, इंग्लिश, कुछ भी पढ़ना चाहते हैं तो आप लोग जल्दी जल्दी चैनल को कर लीजिए सब्सक्राइब। ठीक है दोस्तों, अब यहाँ पर देखिए जीवक वैद्य कहाँ का रहने वाला था? तो जीवक वैद्य तक्षशिला यानी पाकिस्तान गलत हो जाएगा, बनारस गलत हो जाएगा, पाटलिपुत्र गलत हो जाएगा, ये थे राजगृह के रहने वाले थे। और जीवक वैद्य जो है ये गौतम बुद्ध, उसके अलावा बिंबिसार, इन लोगों बिंदु हाँ बिंबिसार इन लोगों के क्या थे, यानी कि इन्हीं लोगों के जो है उस टाइम के थे, और बाकी ये वैद्य हुआ इन चिकित्सक का काम करते थे और उन लोगों का इलाज करते थे। ठीक है, अब यहाँ पर देखिए जीवक की ख्याति किस रूप में थी? तो जीवक की ख्याति एक वैद्य यानी कि चिकित्सा के रूप में थी जीवक। ठीक है दोस्तों, और ये कहाँ के, राजगृह के रहने वाले थे। अगला सवाल आप यहाँ पर देखिए, अंगराज आधुनिक बिहार के किस जिले में है? तो अंगराज आधुनिक जिले की किस जिले, सॉरी किस आधुनिक राज्य यानी आधुनिक मतलब अभी अंगराज का नाम क्या बदल के रखा गया है? तो भागलपुर रखा गया है। अभी आप लोग भागलपुर, शायद कोई कोई भागलपुर से इस वीडियो को देख रहे होंगे तो भागलपुर आप लोग कमेंट कर लीजिएगा, और बाकी आप लोग जल्दी जल्दी चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। बिंबिसार का संबंध किस वंश से था? देखिए बिंदुसार जो है अशोक के पिता, और अशोक के पिता थे, और अशोक का दादा का नाम क्या था? चंद्रगुप्त मौर्य। लेकिन बिंदुसार जितना है ये किस वंश के थे? तो हर्यक वंश के थे। इसका पिता का नाम क्या था? क, आ, मैं अभी नाम भूल रहा हूँ, ठीक है। तो बिंबिसार यहाँ रखना दोस्तों, ये हर्यक वंश के थे, बाकी नंद वंश के नहीं, शिशुनाग के वंश गलत हो जाएगा। ठीक है, डी नंबर सही होगा। मौर्य वंश की स्थापना के पूर्व यानी कि पहले मगध की जो मगध पर किस राज्य की सत्ता थी? तो मौर्य वंश आने से पहले मौर्य वंश जो है ना ये नंद वंश की थी, और मौर्य वंश यानी चंद्रगुप्त मौर्य जो है यानी कौटिल्य के मदद से, सॉरी कौटिल्य नहीं, वो कौन थे, आ, मैं अभी भूल रहा हूँ, हाँ कौटिल्य होगा नहीं नहीं, तो उसी के किसी के मतलब आ, आ, उसके दरबार में रहते थे, तो उसी के मदद से ना महापद्म नंद को हरा करके चंद्रगुप्त मौर्य ने मौर्य वंश की जो है यानी साम्राज्य को स्थापित किया था। तो इसलिए बी नंबर सही जवाब हो जाएगा। उसके अलावा दोस्तों अगला यहाँ पर हमारे पास है कि जरासंध का संबंध किस वंश से था? हर्यक है, बृहद्रथ है, नंद है और मौर्य है। तो जरासंध का संबंध की अगर बात करेंगे तो बृहद्रथ हो जाएगा दोस्तों। सही जवाब की अगर बात करेंगे तो बी नंबर हमारा बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। कुछ कुछ चीजें अगर आप लोगों को समझ में नहीं आ रही तो आप लोग कंटिन्यू देख रहे देखते रहिए, समझ में आ जाएगा। द्रौपदी किसके पति थे? देखिए द्रौपदी एक ऐसी जो है औरत थी जिसमें बहुत सारे पत्नी पति हुआ करते थे, भीम, अर्जुन, युधिष्ठिर, ये सभी। तो सही जवाब की अगर बात करेंगे तो डी नंबर हो जाएगा। ठीक है, चलिए अगला सवाल है, घटोत्कच किसका पुत्र था? देखिए घटोत्कच ने किसका, भीम का पुत्र था। और भीम ने, भीम किसके शादी किया था? भीम जो है ना शादी जो किया था दोस्तों, एक मतलब आ, शादी, भीम शादी नहीं किया था, मतलब हिडिंबा, हिडिंबा जो है ना एक राक्षसनी हुआ करती थी, बहुत राक्षसनी, यानी यानी आदमी को मार करके खाने वाला या फिर मार खाने वाला नहीं था, मार के उसको खत्म कर देता था। लेकिन हिडिंब जब भीम को ने जब देखा, भीम इतना खूबसूरत था कि उसके मोह में, मोहमाया में आ गया। कौन? हिडिंबा, जो कि राक्षस थी। तो वो मतलब वो अच्छी औरत बनकर के भीम से शादी कर लिया, ठीक है। और हिडिंब जो है ना, उसका हिडिंबा का भाई था, हिडिंबा का भाई था ना, हिडिंबा का भाई बहुत ज्यादा मतलब वो भी राक्षस हुआ करता था, ठीक है। और इन लोगों को क्या करना था कि जंगल में जब जो चले गया था ना, इन लोगों का शिकार करने के लिए भेजा था भीम और उसके माता पिता का, ठीक है जी। जब ये लोग वन चले गए थे अपना राज छोड़ करके तेरह साल के लिए। अगला सवाल देखिए, महा महात्मा बुद्ध के बचपन का क्या नाम था? तो महात्मा बुद्ध के बचपन का नाम वर्धमान, सिद्धार्थ, उसके अलावा देवदत्त, उसके अलावा राहुल। तो सही जवाब की अगर बात करेंगे तो बी नंबर यानी कि सिद्धार्थ राइट आंसर बी हो जाएगा। उसके अलावा दोस्तों महात्मा बुद्ध जो कि बौद्ध के प्रवर्तक माना जाता है और इसका बचपन का नाम सिद्धार्थ हुआ करता था। इसके अगर माँ नहीं जी और हाँ हाँ बिल्कुल, तो इसकी माता के नाम के बाद बाप का नाम क्या था? शुद्धोधन और माया देवी इसकी माता का नाम, और इसकी पत्नी का नाम क्या था? सुंदरी। और इन्होंने तीस साल में ने जंगल में चले गया था और जंगल में जाकर के अपने पिता और बेटा को, बेटा बेटी को छोड़ के और चले गया था जंगल में। उन्होंने यानी ज्ञान की प्राप्ति है, ठीक है। महात्मा बुद्ध को ज्ञान की प्राप्ति कहाँ हुआ था? तो बोध गया में हुआ था। कहाँ पर हुआ था? बोध गया में हुआ था, ठीक है दोस्तों। सही जवाब की अगर बात करेंगे तो ए नंबर हमारा करेक्ट आंसर हो जाएगा, ठीक है। उसके अलावा हाँ, उसके अलावा अगला सवाल, हाँ, और उसको वैशाखी महा हुआ करता था बोध गया के माने वृक्ष के नीचे हुआ था दोस्तों, है ना। चलिए उसके अलावा, और ये 80 वर्ष तक जो है जिंदा थे, 80 वर्ष के बाद इनके इंतकाल मतलब ये मर गया, ठीक है। देखिए महावीर जैन को किस नदी के किनारे ज्ञान प्राप्त हुआ था? तो महावीर जैन को किस नदी के किनारे ज्ञान प्राप्त हुआ? गंगा, सोन, रिजुपालिका, गंडक। तो सही जवाब की अगर बात करेंगे रिजुपालिका, सही जवाब की अगर बात करें सी नंबर। और रिजुपालिका नदी का नाम अभी क्या, ये कहाँ पर है? तो जमुई, यानी जमुई बिहार में है, बिहार में, ठीक है। और महावीर स्वामी यानी चौबीसवें तीर्थंकर हुआ करते थे, नहीं जैन धर्म के। अगला यहाँ पर देखिए, इनमें कौन साम्राज्यवादी इतिहासकार है? तो साम्राज्यवादी इतिहासकार की अगर बात करेंगे मोरलैंड, ठीक है। हालाँकि बदायूनी भी थे लेकिन मोरलैंड जो थे, और साम्राज्यवादी किसको बोलेंगे? जैसे कि हम लोग क्या थे, उपनि उपनिवेश बन गए थे, यहीं के हम लोग यहीं के थे, लेकिन हम लोग क्या करते, उपनिवेश बन गए थे, यानी अंग्रेजों के गुलाम बन गए थे, ठीक है दोस्तों, इसी को बोलते हैं ना।
उसके अलावा देखिए किसके काल में स्थापत्य कला का स्थापत्य कला का यानी स्वर्ण युग कहा गया। देखिए स्थापत्य कला मतलब क्या होगा, इमारत का बनना, उसके बाद वास्तुकला यानी कि फोटो वगैरह बनाना, या फिर कारीगरी, बहुत ज्यादा कारीगरी जो है बहुत तेजी से उभर रहा था, बहुत ज्यादा बन रहा था, जैसे बड़ा बड़ा इमारत बन रहा था तो उसी को स्वर्ण युग यानी कि बहुत तेजी से फैल रहा था ना। तो शाहजहां के काल में शाहजहां ने क्या करा कि बहुत बड़े बड़े इमारत बने, जैसे कि शाहजहां ही ताजमहल बनाया, ठीक है, उसके अलावा शाहजहां ही लाल किला बनवाया, उसके अलावा शाहजहां ही जो है मतलब जामा मस्जिद बनवाया। तो ये सारे उसके बहुत सारी चीजें बनाना शुरू करा और तो इसे इसको स्वर्ण युग माना गया दोस्तों। तो सी नंबर करेक्ट आंसर हो जाएगा। उसके अलावा अगला सवाल है ना जी, जहांगीर उसके पिता थे शाहजहां का, शाहजहां के पिता जहांगीर, जहांगीर के पिता अकबर, अकबर के पिता बाबर, अकबर के पिता हाँ बाबर, ठीक है, हुमायूं, हुमायूं के पिता बाबर, ठीक है, मैं गलत बता दिया। पानीपत की प्रथम लड़ाई कब हुई थी? तो पानीपत की लड़ाई प्रथम जो लड़ाई हुई थी 1526 में हुई थी, ठीक है, किसके किसके बीच हुई थी? 21 अप्रैल 1526 ईस्वी में बाबर और इब्राहिम लोधी के बीच। और इब्राहिम लोधी उस टाइम क्या थे, यानी भारत का गद्दी पर बैठा हुआ था, लेकिन बाबर जो है कहाँ के थे, ये थे अफगानिस्तान के, वहां से आए, आने के बाद अरब, अरब, अरब के आने, अरब से आए थे और यहाँ से आकर के इब्राहिम लोधी से लड़ाई किया और लड़ाई करके जीत गया और फिर गद्दी पे बैठ गया। अब, अब यहाँ पर देखिए अगला सवाल, किस मुगल बादशाह को आलमगीर का नाम से जाना जाता है? तो सही जवाब की अगर बात करेंगे तो आलमगीर यानी औरंगजेब। और औरंगजेब के बारे में ना बहुत सारे लोग क्या करते हैं कि औरंगजेब जो है ना हिंदुओं पर अत्याचार करते थे, हिंदू को मारते थे। देखिए हिंदू को उन, उन, उन्होंने करा था, उनका एक नीति था कि हम ज़्यादा से ज़्यादा जो अपना धर्म को फैलाए, लेकिन किसी के साथ जो है उन्होंने दुर्व्यवहार नहीं किया। यहाँ तक कि एक बार की कहानी बता दूं, एक बार की कहानी है कि एक बार जो है ना एक जो है थे औरत हिंदू थी और एक मुस्लिम थे। तो एक बार क्या था कि उन लोगों ने मतलब क्या हुआ था, एक कहानी है कि उसको ना मैं अभी भूल रहा हूँ वो कहानी, ठीक है, चलिए मैं बता दूंगा बाद में। मुसलमान से वसूला जाने वाला कर, तो जजिया, जकात, खम्स या फिर तीर्थ कर। तो सही जवाब की अगर बात करेंगे तो यानी मुसलमान से जकात जो लिया जाता था, सही जवाब की अगर बात करें बी नंबर। और जकात बेसिकली क्या होता है कि अपने कमाई का कुछ परसेंटेज निकाल देता है, तो उससे व्हाइट मनी हो जाता है, हम लोग इसको बोल सकते हैं, ठीक है। उसके अलावा यहाँ पर देखिए तुजुक बाबरी किसने लिखी? तो तुजुक बाबरी बाबर ने, फैजी ने, उसके अलावा अबुल फजल या फिर हुमायूं ने। तो तुजुक बाबरी की अगर बात करेंगे दोस्तों तो ये बाबर ने लिखा और बाबर अपनी आत्मकथा अपने बारे में लिखा था। और बाबर क्या था, एक कवि भी हुआ करता था दोस्तों। उसके अलावा ढाई दिन का झोपड़ा क्या था, तो ये घर था, मंदिर था, मस्जिद था, मकबरा था, तो मस्जिद हुआ करता था, ठीक है। सही जवाब की अगर बात करेंगे तो सी नंबर। और ये किसने, यानी कुतुबुद्दीन ऐबक ने बनाया था, ठीक है, बनवा बनाया था, है ना। चलिए मह मैं भी भूल, चलिए अगला देखिए, भारत का अंतिम मुगल बादशाह कौन था? तो भारत का अंतिम मुगल बादशाह कौन थे? बहादुर शाह जफर द्वितीय, ठीक है। और इसके बहुत बुरा हाल किया था अंग्रेज, अंग्रेज ने इनके, इनके सामने में इनका बेटा को जबह करके उनको बोला था कि लो खाओ अपने बेटा को, और बहादुर शाह जफर को अपने जो है हिंदुस्तान का बादशाह होकर के इनको अपने हिंदुस्तान में इनको जगह नहीं मिला, इनको रंगून भेज दिया गया था, ठीक है, जो कि वहीं पर अभी इसका वहां पर कब्र है, ठीक है। चलिए तो ये हमारा सी नंबर हो जाएगा। उसके अलावा अगला सवाल देखते हैं दोस्तों, यानी जजिया किससे लिया जाता था? देखिए जजिया जो लिया जाता था ना, किससे लिया जाता था वो यानी यानी गैर मुस्लिम यानी कि हिंदुओं से लिया जाता था, ठीक है। तो सही जवाब की अगर बात करेंगे दोस्तों तो हमारा करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा जी, जजिया जो है ना, जैसे मान ले कि उस टाइम क्या था कि मुस्लिम जो राज्य हुआ करता था, तो मुस्लिम राज्य था ना, तो बहुत सारे लोग वहाँ पर अगर कुछ कुछ अगर सोचते हिंदू अगर लोग इस इसी जगह में रहते थे तो उन लोगों से जजिया लिया जाता था, यानी एक तरह का टैक्स लिया जाता था। तो हमारा सही जवाब जिम्मियों से डी नंबर हमारा सही जवाब हो जाएगा दोस्तों, ठीक है। और अकबर जो कि महान बादशाह इसलिए बोला गया, अकबर इस जजिया को समाप्त कर दिया कि नहीं क्यों लेंगे हम उन लोगों से, कोई भी कहीं पर भी रह सकता है, तो अकबर जो है खत्म कर दिया था, ठीक है। चलिए और सही जवाब की अगर बात करें, मोहम्मद बिन कासिम इनको लागू किया था, लेकिन अकबर हटा दिया, इसलिए ये तो महान शासक बना। अगला अब यहाँ पर देखिए दोस्तों, अगला है कि कौन सा मुगल शासक एक कवि भी था? तो कवि की अगर बात करेंगे, बाबर एक कवि भी था, क्योंकि बाबरनामा इन्होंने ही लिखा था, ठीक है। उसके अलावा अगला दोस्तों यहाँ पर देखिए क्या बोला जा रहा है, बीरबल का वास्तविक नाम, बीरबल का महेश ठाकुर और दिनेश ठाकुर दारा या फिर महेश दास। तो महेश दास हमारा सही जवाब की अगर बात करेंगे तो डी नंबर हो जाएगा। उसके अलावा दोस्तों अगला सवाल है, अयंगर व्यवस्था प्रचलित थी, तो अयंगर व्यवस्था मुगल साम्राज्य या फिर विजयनगर साम्राज्य या फिर बहमनी साम्राज्य या फिर दिल्ली। देखिए अयंगर व्यवस्था एक व्यवस्था इस, इसके बारे में आप लोग को जानना चाहिए। देखिए एक व्यवस्था हुआ करती थी जो कि कुछ गांवों को मिला करके उन्होंने क्या करा, स्वतंत्र रूप से सभी गांवों को मिलाया। मिलाने के बाद उन्होंने क्या करा कि देखो हम लोग क्या करेंगे, एक साम्राज्य बना देंगे और इसमें जो है ना बिल्कुल एकदम बहुत अच्छे से हम लोग क्या करेंगे, ये शासन करेंगे, बहुत अच्छे से शासन करेंगे, बिल्कुल नगरीय शासन बनाएंगे। तो ये विजयनगर साम्राज्य जो है प्रचलित थी ऐसी व्यवस्था, ठीक है। छोटे छोटे गांव को मिला करके बड़ा बनाता था, बड़ा बना करके वहां पर जो है शासन करता था, ठीक है। अगला अब यहाँ पर देखिए, विजयनगर के शासक अपने आप को राय कहा करते थे, सीमांत कहा करते थे, आत्मात कहा करते या फिर दीवान। तो सही जवाब की अगर बात करेंगे दोस्तों, मैं पहले ही बताया था विजयनगर के शासक जो है यानी राय अपने आप को कहा करते थे। और यहाँ के अगर महान शासक जो हुआ करते थे वो कृष्णदेव राय हुआ करते थे, ठीक है। अब अगला देखिए दोस्तों, मीराबाई किस वंश की रानी थी? तो मीराबाई किस वंश की रानी थी? सिसोदिया या फिर क्या है कि चौहान, राठौर या फिर कछवाहा। देखिए ये चौहान वंश की रानी हुआ करती थी, ठीक है।
चलिए इसकी अगर बात करेंगे दोस्तों तो ये ना कृष्ण की बहुत बड़ी यानी भक्ति, कृष्ण की बहुत ज़्यादा, कृष्ण को बहुत मानती थी। कृष्ण को यहाँ तक जब इसकी पति, ठीक है, जिसका पति का नाम राजा भोजराज के, राजा महाराजा भोजराज नाम था इसका पति का नाम। तो भोजराज जब 11 साल के या फिर कुछ 11 दिन के अंदर मर गया था, तो जब मरने के बाद ना उन्होंने क्या किया, कृष्ण के भक्ति पर लीन हो गई और कृष्ण को अपना पति मान के अपना जिंदगी को वो खत्म कर दिया, मतलब काट दिया पूरा, ठीक है। उसके अलावा दोस्तों अगला सवाल हमारे पास है, उत्तर भारत में भक्ति आंदोलन लाने का श्रेय किसे है? रामानंद है, कबीर है, गुरु नानक है, वल्लभाचार्य है। तो 45 नंबर का सही जवाब की अगर बात करेंगे तो उत्तर भारत में जो भक्ति आंदोलन यानी कि जो हमारा पहले जो ना यानी इस भारत में यानी कि यानी कि क्या कह रहा था कि मुस्लिम था और हिंदू था, तो बहुत सारे हिंदू ने क्या करते थे कि इसके प्रभाव यानी मुस्लिम के प्रभाव में आकर के क्या करते थे कि हिंदू बनना या फिर हिंदू बनना नहीं था, मतलब मुस्लिम बनना नहीं था, उसमें क्या था कि प्रभाव में आकर के एकेश्वरवाद यानी कि बोलते कि एक ही ईश्वर है, तो उनसे फिर जो है रामानंद आए, रामानंद आकर के थोड़ा सा इन अपने धर्म के बारे में बताना शुरू कर दिए, तो इसीलिए रामानंद की बात करेंगे तो सही जवाब ये नंबर हो जाएगा दोस्तों। बाकी अगला सवाल देखिए, पाहन पूजे हरि मिले आ, किसकी काव्य पंक्ति है? तो सही जवाब की अगर बात करेंगे तो हमारा क्या होगा, तुलसीदास है, सूरदास है या फिर कबीर या फिर रहीम है। तो ये काफी आसान है, पाहन पूजे हरि मिले, ठीक है, ये किसकी काव्य पंक्ति पंक्ति है? तो छियालीस का सही जवाब बी नंबर कबीर की है दोस्तों, बी नंबर करेक्ट आंसर हो जाएगा। उसके अलावा अगला सवाल है कि अगला सवाल क्या बोला जा रहा है करेंगे, सल्तनत कालीन प्रथम मस्जिद कौन सी थी? तो कुव्वतुल इस्लाम एक ऐसा मस्जिद था कि सबसे पहला जो है यानी कि ये मस्जिद पहला मस्जिद सल्तनत कालीन ने बनाया था, सल्तनत काल में सबसे पहला यानी मस्जिद था, ठीक है, ए नंबर हो जाएगा। ढाई दिन का झोपड़ा बाद में बना था, जामा मस्जिद तो इसने बनाया शाहजहां ने। उसके अलावा यहाँ पर देखिए औरंगजेब का संबंध किस सूफी सिलसिले से था? चिश्तीय, सोहरवर्दी, सोहरवर्दी होना, सोहरवर्दी, कादरी, नक्शबंदी। तो सही जवाब की अगर बात करें नक्शबंदी, सही जवाब डी नंबर हमारा करेक्ट हो जाएगा। उसके अलावा अगला सवाल देखिए, बीजक में किसका उपदेश संग्रहित है? तो बीजक में किसका उपदेश संग्रहित है? कबीर है, गुरु नानक है, चैतन्य है, उसके अलावा रामानंद है। तो सही जवाब की अगर बात करते दोस्तों तो बीजक में जो किसका उपदेश है, तो बिल्कुल हमारा करेक्ट आंसर उनचास का आप लोगों को भी पता होना चाहिए, कभी क्या कबीर हो जाएगा दोस्तों, ठीक है, हाँ कबीर ने। अब अगला देखिए, रामानुज की, रामानुज ने किस दार्शनिक मत का प्रतिपादन किया था? तो रामानुज जो है नहीं यानी विशिष्ट द्वैतवाद, विशिष्ट द्वैतवाद, ठीक है, हाँ इन्होंने बोला था कि शरीर और आत्मा बिल्कुल एक ही है, ठीक है, इसको हम अलग नहीं कर सकते, इसीलिए इसने माना था, ठीक है, तो इसका माना मानना यही था। तो आज हम लोग 50 क्वेश्चन को किए हैं, आप लोगों का कितना आंसर सही हुआ है आप लोग कमेंट में जरूर बताइएगा, और अगर आप लोग को वीडियो अच्छा लगे हो तो लाइक करिए, उसके अलावा सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए। इसके अलावा आप लोग कमेंट में बताइएगा कि अगला वीडियो कौन किस सब्जेक्ट का होना चाहिए, और आप लोग फटाफट से जल्दी जल्दी कम से कम एक दो आदमी या फिर स्टेटस में इस वीडियो को लगा दीजिए, बहुत ज़्यादा फायदेमंद है, बहुत ज़्यादा हेल्पफुल होने वाली है और हर एक सब्जेक्ट को मैं आपको इसी तरीके से पढ़ाने वाला हूं दोस्तों। इसलिए चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन को प्रेस कर लीजिएगा। और बाकी डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आप लोगों को हर एक वीडियोज़ का, उसके अलावा आप लोगों को जैसे कि मेरा व्हाट्सअप नंबर, ठीक है, उसके अलावा आपको जो पीडीएफ होगा, नोट्स होगा, सारे का मैं आप लोग को कमेंट सेक्शन में जो है लिंक दे दूंगा। उसके अलावा डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दिया हूँ। ये नंबर है seven nine zero three two eight eight six eight nine पर आप लोग जो मैसेज कर लीजिएगा। उसके अलावा अगर ग्रुप में जुड़ना चाहते हैं तो ग्रुप में लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जाकर के ज्वाइन हो जाइए। तो मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।